एसी तरह की महबबत का सुबूत हर शायर को और शायरा को मिलना चाहिए और मैं उम्मीद रखूँगी कि यही महबबत हैं आप सभी पर लुटाएंगे सभी को मिलनी चाहिए यह महबबत है चलिए आएए शेहर पूना से अमरावती की जानिब चलते हैं और एक ऐसे एक ऐसे खुबसूरत लबुलेजे के शायर को दावत दे रहे हैं जो खुद कहते हैं कुछ आईनों को सदाकत से दूर रखा गया मुझे भी अपनी हकीकत से दूर रखा गया खुदा ने दी मुझे चाहत शरीफ औरत की खुदा ने दी मुझे चाहत शरीफ औरत की मेरी गजल को सियासस से दूर रखा गया मेरी गजल को सियासस से दूर रखा गया बेहत खुबसूरत निजामत करते हैं अबरार काशिफ सहाब और आप लोगों की महबबतें अबरार काशिफ सहाब सबसे पहले सलाम अर्ज करता हूँ पुना को मन्जिलों का वो ही जाने रह गुजर अच्छी नही उसकी आँखें खुबसूरत है बन्जिलों का वो ही जाने रह गुजर अच्छी नही उसकी आँखें खुबसूरत है नजर अच्छी नही अब तो अब तो लगता है की आजाएगी बारी मेरी किसने दे दी तेरी आँखों को सुपारी मेरी किसने दे दी तेरी आँखों को सुपारी मेरी दिन में मिल लेते कहीं पुना वालो दिन में मिल लेते कहीं राज जरूरी थी क्या दिन में मिल लेते कहीं राज जरूरी थी क्या दिन में मिल लेते कहीं राज जरूरी थी क्या बे नतीजा ये मुलाकाद जरूरी थी क्या दिन में मिले ते कहीं राद जरूरी थी क्या बे नतीजा ये मुलागाद जरूरी थी क्या मुझसे कहते तुम्हें आँखों में बुला लेता तुम्हें मुझसे कहते तुम्हें आँखों में बुला लेता तुम्हें भीगने के लिए बरसाद जरूरी थी क्या मुझे से कहते हैं तुम्हें आखे बावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावाव बड़ी जलन हो रही है राशित सहाब से कि आपको इतना खूबसूरत बोलने वाली बीवी मिली बीवी हमें भी मिली है मगर सिर्फ बोलने वाली खूबसूरत बोलने वाली बीवी तो आप ही को मिली है मैं सिर्फ वशीर बद्रक के दो शेर मुझे याद आ गए है कि सौ खुलूस बातों में, सबदा ख्यालों में, एक जरा वफा कम है तेरे शहर वालों में, पहली बार नजरों ने चांद बोलते देखा, हम जवाब क्या देते, खो गए ये सवालों में, तो बहुत अच्छा बोल रही है आप और मुझे इस बात का भी एसास हुआ है आज क मुझे अपने कई साथियों से के बाद में पढ़ना पड़ रहा है, हालनकि इस मुझे इसा लग रहा है नौजवान दोस्तों से मिलकर, अस्लम चुष्टी साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, कि आज पहली मरतबा पुना का प्यार अपनी जोली में लेकर जाओंगा, औ आज अहलियान पुना दोहरी मुबारकबाद के मुस्तहिक इसलिए हैं कि इनामदार साहब की जीत हुई है, सियासी इतिबार से इनामदार साहब की जीत हुई है, तो आज दोनों का जशना आप मना रहे हैं, आप सब लोग मुबारकबाद हैं, बहुत मौतबर शक्सियतें मुझूद है, मुनवर पीर भाई मुझूद है जन से, जन की खिदमात का मैं इटेराफ करता हूँ, दिन में मिले ते कहीं रात जरूरी थी क्या बेनतीजा ये मुलाकात जरूरी थी क्या मुझ से कहते तो मैं आँखों में बुला लेता तुम्हें, अफ्रोस बाइ, मुझसे कहते तुम्हें आंखों में बुला लेता तुम्हें, भीगने के लिए बरसाद जरूरी थी, ग्या, पिर आँखों पर शियर सुनाता हूँ आपको, कि घर की तक्सीम में अंगनाई गवाँ बेठे हैं फूल गुलशन से शिनासाई गवाँ बेठे हैं बात आखों से समझ लेने का दावा मत कर हम इसी शौक में बीनाई गवाँ बेठे हैं बात आँखों से समझ लेने का दावा मत कर घर की तक्सीम में अंगनाई गमा बैठे हैं फूल गुल्शन से शिनासाई गमा बैठे हैं बात आँखों से समझ लेने का दावा मत कर हम इसी शौक में बीनाई गमा बैठे हैं फिर आँखों पे शेर सुना हूँ आपको मेरा अर्मा मेरी खाहिश नहीं है मेरा अर्मा मेरी खाहिश नहीं है ये दुनिया मेरी फरमाईश नहीं है मैं तेरे खाब वापस कर रहा हूँ मेरी आँखों में गुनजाईश नहीं है मेरा अर्मा मेरी खाहिश नहीं है ये दुनिया मेरी फर्माईश नहीं है मैं तेरे खाब वापस कर रहा हूँ मैं तेरे खाब वापस कर रहा हूँ मेरी आँखों में गुंजाईश नहीं है मेरी आँखों में गुंजाईश नहीं है और हलके फुल के अंदास का एक मतलब एक शियर सुना कर इजाज़त चाहूंगा आपका कि आवारगी के सारे हवालों को खुला छोड़ सहरा की याद पाउं के छालों को खुला छोड़ करती है तो करने दे हवाउं को शरारत मौसम का तकाजा है कि बालों को खुला छोड़ करती है तो करने दे अच्छा लग रहा है आपको दिल धड़क रहा है आपका करती है तो करने दे हवाओं को शरारत आप क्यूं खामोश है चचा कुछ याद आ गया आपको आवारगी के सारे हवालों को खुला छोड़ मुबारक बाद अपने महसिन, अपने बड़े भाई, अपने दोस्त, अपने करम फर्मा जॉक्टर माजीद दिवबंदी सहब को, अफरोज आलम भाई को, जनाब जुबेर फारूख सहब को और महताब आलम सहब, आप सब की महबत हैं, अना साहिबा भी देखिए, देर में तश्रीफ लाई हैं, कितनी खूबसुरत लगती हैं आद भी, माशाआलला आवारगी के सारे हवालों को खुला छोड, सहरा की याद पाउं के छालों को खुला छोड, कर दी है तो करने दे, हवाउं को शरारत, मौसम का तगाजा है के बालों को खुला छोड, वो तो अच्छा है गजल तेरा सहारा है मुझे, वरना फिकरों ने तो बस घेर के मारा है मुझे वो तो अच्छा है गजल तेरा सहारा है मुझे वरना फिकरों ने तो बस घेर के मारा है मुझे और जिसकी तस्वीर में कागज पे बना भी न सका उसने महंदी से हथेली पे उतारा है मुझे जिसकी तस्वीर में कागज पे बना भी न सका उसने महंदी से हथेली पे उ तारा है मुझे पुना वालो गैर के हाथ से मरहम मुझे मनजूर नहीं तुम अगर जखम भी दे दो तो गवारा है मुझे गैर के हाथ से मरहम मुझे मनजूर नहीं तुम अगर जखम भी दे दो तो गवारा है मुझे दिल की मस्जिद से अजानों की सदा आती है ऐसा लगता ह कि मालिक ने भुका रहा है मुझे बहुत शुक्रिये अपने अपने दिल में बसाओगे हमको और गले से लगाओगे हमको हम नहीं इतने प्यार के काबिल तुम तो पागल बनाओगे हमको इस तरह बड़ी आवाजें आती हैं यहां वहां से बंबई से उत्तर परदे से आजका सुनिएगा थोड़ा सा करता हूँ अब सुनिएगा इस तरह तल्खनवाई से नहीं चलता है इस तरह तल्खनवाई से नहीं चलता है काम दुनिया में बुराई से नहीं चलता है प्यार जिन्दा है जमाने में भले लोगों से प्यार का नाम लड़ाई से नहीं चलता है प्यार का नाम लड़ाई से नहीं चलता है मेरे बच्चों की अबादत भी है इसमें शामिल घर फक्त मेरी कमाई से नहीं चलता है मेरे बच्चों की अबादत भी है इसमें शामिल मेरे बच्चों की अबादत भी है इसमें शामिल अच्छा लगा आपको बच्चों पे शेर सुनाता हूँ आपको सितारे और खिसमत देखकर घर से निकलते हैं सितारे और खिसमत देखकर घर से निकलते हैं जो बुजदिल हैं महुरत देखकर घर से निकलते हैं सितारे और खिसमत देखकर 500 किलोमेटर का फासला है अम्रावती मेरे घर से लेकर पूना तक लेकिन पांच सो किलोमेटर के फास्दे में मुझे आप से मुलाकात करते हुए पंद्रा साल हो गया है पंद्रा साल में पहली मरतबा मैं पूना बुलाया गया हूँ सिर्फ असलम साथ की वज़े से दोबारे बुलाया जाओंगा ये नहीं ये भी कोई ARन्टी नहीं है इस तरह तल्ख नवाई से नहीं है सितारे और किसमत देखकर घर से निकलते हैं जो बुस्दिल हैं महुरत देखकर घर से निकलते हैं हमें लेकिन सफर की मुश्किलों से डर नहीं लगता कि हम बच्चों की सूरत देखकर घर से निकलते हैं हमें लेकिन सफर की मुश्किलों से डर नहीं लगता कि हम बच्चों की सूरत देखकर घर से निकलते हैं इस तरह तल्ख नवाई से नहीं चलता है काम दुनिया में बुराई से नहीं चलता है प्यार जिन्दा है जमाने में भले लोगों से प्यार का नाम लडाई से नहीं चलता है मेरे बच्चों की अबादत भी है इसमें शामिल घर फक्त मेरी कमाई से नहीं चलता है गंदगी रूँ के अंदर है इसे खत्म करो सिर्फ बाहर की सफाई से नहीं चलता है गंदगी रूँ के अंदर है इसे खत्म करो गंदगी रूँ के अंदर है इसे खत्म करो सिर्फ सिर्फ बाहर की सफाई से नहीं चलता है दो चार शेर याद आ गए हैं आप बरदाश कर लें सुन लीजिए गा इजाज़त है आपकी दो चार शेर सुनाता हूँ कि दिल किया दर्द किया जान किया है मैंने आपको कितना परेशान किया है मैंने दिल किया दर्द किया जान किया है मैंने आपको कितना कितना परिशान किया है मैंने इतना मगरूर नबन मुझको समय कहते हैं दिल किया दर्द किया जान किया है मैंने आपको कितना परिशान किया है मैंने इतना मगरूर नबन मुझको समय कहते हैं बादशाहों को भी दर्बान किया है मैंने इतना मगरूर नबन मुझको समय कहते है बादशाहों को भी दर्बान किया है मैंने सारे फूलों की हिफाज़त है तेरा पहला फर्ज तुझको गुलशन का निगेवान किया है मैंने